अगर पवन सिंह किसी पार्टी में जाते हैं तो किस पार्टी में पवन सिंह जाएंगे तो वीना मानवी सपोर्ट करेंगी। इसके बाद पवन सिंह को पहले आसनसोल पश्चिम बंगाल से टिकट मिला था, बीजेपी टिकट दी थी, लेकिन पवन सिंह को से टिकट ले लिया गया कि पवन सिंह लौटा दिए। ये पवन सिंह भी अभी खुलासा नहीं किया है। क्या अंदरूनी बातें हुई है वीना पवन सिंह का एक इंटरव्यू काफी तेजी से वायरल हो रहा था आज से कुछ दिन पहले कि मुझे कुछ राजनीति के बारे में पता ही नहीं है, पॉलिटिक्स के बारे में पता नहीं है, विकास के बारे में पता ही नहीं है, तो आखिर में जनता पवन सिंह को वोट देगा तो क्यों देगा?
विकास के बारे में पता है कि नहीं पता ये मैंने सुना नहीं। अगर उन्होंने और ये पॉलिटिक्स अच्छा चल
ऐसा तो नहीं है, पूरा सोशल मीडिया पे चल रहा था। लगता है कि दो कुशवाहा के बीच से पावर स्टार पवन सिंह जीत पाएंगे, निकल पाएंगे। हमारे साथ महिला विकास मंच की अध्यक्षा वीना मानवी जी है, जो काराकाट डेहरी आनसोन पवन सिंह से मुलाकात करने जाती है और मुलाकात करने के करके अभी आई हुई है। क्या कुछ बातें हुई, पवन सिंह क्या यू टर्न लेंगे या कि निर्दलीय झंडा गाड़े रहेंगे, सारे चीजों पे चर्चा होगा। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई।
पवन सिंह से मुलाकात की, अभी निर्दलीय प्रत्याशी हैं, काराकाट हॉट सीट बन गया है, क्या कुछ बातें हुई पवन सिंह से?
तो देखिए वो यू टर्न तो नहीं लेंगे, कल तक का जो बात है उसमें यू टर्न लेने की कोई बात सामने आए
कैसे हम विश्वास कर ले कि मनीष कश्यप जब निर्दलीय प्रत्याशी थे, बीजेपी में जाके शामिल हो गए, तो हम कैसे विश्वास कर ले कि पवन सिंह यू टर्न नहीं लेंगे, बीजेपी में नहीं जाएंगे, क्योंकि बीजेपी से वो लगातार झंडा बीजेपी का ही ढो रहे हैं और प्रचार प्रसार भी किए हैं।
तो बिल्कुल वो है, वो सिपाही ही बीजेपी के हैं।
हम्म।
आप एक बात बताइए, बीजेपी को जहां से थोड़ा सा खतरा नजर आया, मनीष अभी थोड़ा कमजोर किरदार था, ठीक है, वो फाइनेंशियली उतना स्ट्रांग नहीं था, सारी चीजें।
हम्म।
अब एक बात बताइए, ये पावर स्टार है, ना इनको शोहरत चाहिए था जीवन में, ना इनको पैसा चाहिए था जीवन में, ना इनको वो सारी सुख सुविधाएं चाहिए थी जीवन में, वो सारी सुख सुविधाओं से ऊपर उठ चुके थे, ठीक है। अब उनको ऐशो आराम की जिंदगी वो ऑलरेडी जी रहे हैं, तो अब उनके पास एक ही चीज बचता है कि समाज का सेवा करना। उनको जहां तक पहुंचना था वो पावर स्टार पहुंच चुके हैं, तो पावर स्टार तो ऑलरेडी वो बन ही चुके हैं, तो उनके पास वापस जाने का कोई विकल्प ही नहीं है ना। आदमी कुछ विकल्प दिखता है तब ना वापस जाता है।
क्या आपको लगता है कि दो कुशवाहा के बीच से पावर स्टार पवन सिंह जीत पाएंगे, निकल पाएंगे?
देखिए जीतना हारना तो जनता पे निर्भर करता है। अब वो दिल से अगर पवन जी को, और क्यों नहीं जिताएगी जनता ये बताइए।
क्यों जिताएगी, क्या किया है गायकी और सिंगिंग के अलावा और एक्टिंग के अलावा जनता के लिए क्या किया है, बिहार के लिए क्या किया है?
ना ना सुनो ना भाई सुनो, कुछ ना किए पवन सिंह अभी मौका ही नहीं मिला तो करेंगे क्या?
ना तो क्यों लोग फिर वोट क्यों देगा?
सुनो ना भाई, अरे भाई आ रहे मेरा लाइन खत्म होने नहीं देते हो यार, बोल देते हो। पवन सिंह ने कुछ नहीं किया। अब ये बताओ कि जो लोग वहां थे इतने सालों से, उन्होंने क्या किया?
हाँ।
कहाँ गया हमारा डालमिया नगर का पूरा फैक्ट्रीज, कहाँ गया, किसने बेचा? जो थे वो क्या किए? वो तो जब आएंगे तो उसके बाद डिसाइड होगा कि करेंगे कि ना करेंगे, नहीं करेंगे तो पांच साल बाद जाएंगे। जो आया ही नहीं उस पर आप कैसे निर्णय ले सकते हैं?
अच्छा, पवन सिंह का एक इंटरव्यू काफी तेजी से वायरल हो रहा था आज से कुछ दिन पहले कि मुझे कुछ राजनीति के बारे में पता ही नहीं है, पॉलिटिक्स के बारे में पता नहीं है, विकास के बारे में पता ही नहीं है, तो आखिर में जनता पवन सिंह को वोट देगा तो क्यों देगा?
विकास के बारे में पता है कि नहीं पता ये मैंने सुना नहीं। अगर उन्होंने और ये पॉलिटिक्स अच्छा चल रहा होगा भाई, सुनिए, अगर वो ये बोल रहे हैं ना कि मुझे राजनीति के बारे में पता नहीं है और आप इंडिविजुअल मुझसे बाइट ले रहे हैं, तो हम बड़ा खुश खुशनसीब है कि पवन भाई राजनीति के जो नेगेटिव यू टर्न गंदगी राजनीति के बारे में पता नहीं, वो अच्छे दिल के इंसान है, अच्छे ही रहे, वो नेता बन जाए, लेकिन राजनीतिज्ञ की तरह एकदम से वो चीज ना करें, आम जनता की तरह हाँ भाई ये प्रॉब्लम हो लाओ सॉल्व कर दे, वो प्रॉब्लम, वो सही में उनको राजनीति के वाले चोचलेबाजी उनको नहीं समझ, सीधा आदमी है वो।
ऐसा तो नहीं है, पूरा सोशल मीडिया पे चल रहा था। देखिए ले, ले, लेकिन आपका एक इंटरव्यू सोशल मीडिया पे आज से कुछ दिन पहले काफी तेजी से वायरल हो रहा था, जिसमें आप बोल रही थी कि पावर स्टार पवन सिंह को हम तो सुपरस्टार मानते ही नहीं है, वो मेरे ऑफिस पे आने लायक ही नहीं है, चाहे भोजपुरी का कोई भी सुपरस्टार हो।
ये लाइन दिखा ये ये लाइन सुनो सुनो पहले बात ये ये मैं जरूर बोली होंगी कि मैं पावर स्टार होंगे किसी और के लिए, हमारे लिए वो पावर स्टार नहीं है, ये मेरा स्टेटमेंट होगा।
तो पहले आप ऐसे बोलती थी, आपका हृदय परिवर्तन कैसे हो गया?
और वो मेरे ऑफिस में आने लायक ही नहीं है, ये कहीं नहीं मीडिया में स्टेटमेंट आप निकाल सकते हो मेरा, इस पे मैं चैलेंज भी करती हूँ। और अगर अल्लाह फलाना पूरा दुनिया में कौन कहाँ क्या बोल रहा है, कौन बोल रहा है, उसका दोष आप हमें दीजिएगा, इतना बेवकूफी वाला बयान हम नहीं देते हैं।
आपकी मेंबर अरुण रुमिया जी बोली है, हाँ, मेंबर मतलब वीना मानवी, अगर आपके महिला विकास मंच में कुछ भी होता है तो वीना मानवी पे वो आरोप आता है,
हाँ लो। अच्छा, मोदी जी के मोदी जी के देश में लालू जी के बीजेपी, यहाँ लालू जी के कोई विधायक ने कोई गलती किया तो ला, लालू जी जेल चल जाएंगे कि विधायक ही जेल जाएगा?
बीजेपी पे जाएगा, बीजेपी पे जाए पे जाएगा, बीजेपी पे तो धब्बा लगेगा ना।
तो धब्बा तो लगते रहता है, तो धब्बा बोलने की बात और धब्बा लगने में दोनों फर्क है। मैंने ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं दिया इस बात पे, किसी और ने बोला होगा तो बोला होगा, उससे मुझे क्यों लपेट।
क्या पवन सिंह से बातें हुई कि ज्योति सिंह प्रचार प्रसार करने के लिए काराकाट जाएंगे?
ज्योति सिंह भी जाएंगी और माता जी भी जाएंगी, क्योंकि अब वो पारिवारिक रूप से अपने परिवार को बहुत खूबसूरती से सब लपेट के, समेट के, संजो के, सारी चीजों को लेके वो समाज के बीच में उतरे हैं। आसनसोल में बहुत आराम से वो चुनाव लड़ सकते थे, बिहार का बेटा है, सपना था कि बिहार में आके कुछ करते, तो वो सपना उनका पूरा होते नजर नहीं आ रहा था, तो आसनसोल छोड़े, फिर बिहार में आए, फिर उम्मीद किए भाजपा से कि अच्छा अब मिल जाएगा, अब इधर से मिलेगा, अब उधर से मिलेगा। सतासी, एटी सेवन से नाइन्टी प्रोग्राम उन्होंने भाजपा के लिए किया अभी तक दशकों साल में। आ? तो इतने सालों में उन्होंने भाजपा के लिए करोड़ों रुपया रहा, प्रोग्राम हुआ, दिल से वो सपोर्टर हैं भाजपा के, तो क्या ऐसे लोगों को मौका नहीं देना चाहिए भाजपा को? बताइए ना, आप ही बताइए।
बिल्कुल देना चाहिए।
तो क्यों नहीं दिए बताइए आप, क्यों नहीं दिए? बिल्कुल देना चाहिए। और हर दिल अजीज, अरे बिहार में कहीं से खड़ा कर देते तो इंसान जीत जाता। निर्दलीय भी हम कहाँ मान रहे हैं कि वो हार रहे हैं।
एक लोगों के मन में सवाल चल रहा है, खटक रहा है, बन रहा है, जो भी बोले कि पवन सिंह को पहले आसनसोल पश्चिम बंगाल से टिकट मिला था, बीजेपी टिकट दी थी, लेकिन पवन सिंह को से टिकट ले लिया गया कि पवन सिंह लौटा दिए, ये पवन सिंह भी अभी खुलासा नहीं किया है। क्या अंदरूनी बातें हुई अभी वीना मानवी से?
एक गाने पे विवाद, इसमें पवन सिंह ने खुलासा नहीं किया, ये तो जग जाहिर है, पूरे पूरे मीडिया में चल रहा था। एक एक गाने पे, छोटे से गाने पे उनके विवादित कर दिया गया। क्या वहां पे बंगाल के गाने पे क्या हमारे और जो ऑलरेडी मंत्रीगण बने हुए हैं भोजपुरी इंडस्ट्री के, क्या उन्होंने पहले कभी कोई गाना नहीं गाया था? और इस गाने को
तो बाबुल सुप्रियो को तो चैलेंज भी किए थे पवन सिंह के, अगर दिखा दीजिए कि अगर पांच गाना को कॉपी कॉपी करके गाए हैं तो हम राजनीतिक क्षेत्र छोड़ देंगे, गाना छोड़ देंगे, इंडस्ट्री छोड़ देंगे।
ये राजनीतिक गेम था, ये मेरा अनुभव कहता है कि पवन जी के दुश्मन बीजेपी के ही लोग हैं।
पवन जी को बीजेपी के ही कुछ लोग जो उन्हें नहीं पसंद करते हैं वो उन्हें आगे आने नहीं दे। अब बेचारे ऊपर बैठे हैं मोदी जी, अमित शाह जी, ये वो, तो ये नीचे वाले लोग जो ऊपर रिपोर्ट देंगे वही ना वो सुनेंगे, वो डायरेक्ट तो चीजें। अब जब चीजें यहाँ तेईस और चौबीस का धमाल मचा है तब इन लोगों का आंख खुला है हड़हड़ा के, तब फिर फोन हो रहा है आ जाइए आ जाइए आ जाइए। आए तो थे दोनों को लेने, पवनों को लेने और मनीषों को लेने, पवन नहीं गए मनीष चले गए। तो क्या हो गया?
अच्छा, एक क्लिप पवन सिंह का इंटरव्यू में जो बिहार तक पे दिए हैं, काफी सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। पवन सिंह से पूछा जाता है कि अपने विपक्षी के लिए क्या बोलिएगा जो 10 साल सत्ता में रह के राज किए है और कुछ विकास नहीं हुआ है। तो पवन सिंह बोलते हैं कि जब ध्यान ना दे विकास के काम पे तो कब तक जनता वोट दी मोदी जी के नाम पे, यानी कि उपेंद्र कुशवाहा को बोलते हैं।
तो बात सही है ना? अरे बात सही है यार, इसमें ये बताइए कि आज यहाँ महिला विकास मंच कार्यालय में कोई प्रॉब्लम हो जाता है, आज मेरे साथ कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो मुझे यहाँ पे कौन बचाएगा? मेरे पटना के ही जनप्रतिनिधि बचाएंगे ना, मोदी जी चले आएंगे सेंट्रल से उठ के, अरे बिना माने।
देखा जाता है कि आप काम कैसे किए हैं तब लोग आपके सपोर्ट में आएगा।
ऐसा नहीं होता भाई। देखिए इंस्टेंट फर्स्ट स्टेज में अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है किसी भी क्षेत्र में होता है तो वो वहां का जनप्रतिनिधि ही संभालता है। छोटी छोटी चीजों में जनप्रतिनिधि क्यों बनाए जाते हैं, मंत्री क्यों बनाए जाते हैं, विधायक क्यों बनाए जाते हैं? इसलिए बनाए जाते हैं कि आप उस क्षेत्र को देखें। तो आप अपने जनप्रतिनिधि को तो सही चुनेंगे ना कि हाँ जब हम जाएंगे तो ये यहाँ बिहार में बैठे रहेंगे कि लंदन, पेरिस और होनोलुलु चले जाएंगे, तो ये चीज तो नहीं ना होना चाहिए।
अच्छा, पवन सिंह अभी निर्दलीय कैंडिडेट है, प्रत्याशी है। पवन सिंह अगर इंडिया में जीत के जाते हैं तो समर्थन कीजिएगा कि महागठबंधन में जाते हैं, एनडीए में जाते हैं या इंडिया में जाते हैं, किस पार्टी में जाएंगे तो आप समर्थन कीजिएगा?
देखिए मैं अपने एक पवन व्यक्ति विशेष को सपोर्ट कर रही हूँ। मुझे
पार्टी, कौन सा पार्टी आपका चाहता है?
मुझ चाहे था मेरा पार्टी। हाँ,
अगर पवन सिंह किसी पार्टी में जाते हैं तो किस पार्टी में पवन सिंह जाएंगे तो वीना मानवी सपोर्ट करेंगी? इसके बाद
ये बात अभी क्यों विवादित बयान मेरे से क्यों ले रहे हो?
नहीं जाएंगे, ये तो क्लियर है कि पवन सिंह अगर जीत जाते हैं तो किसी ना किसी पार्टी में जाएंगे।
मेरे से मैं पवन सिंह को सपोर्ट कर रही हूँ, पार्टी थोड़ी ना, पार्टी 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 के मैटर पे हम,
पार्टी, अब पार्टी आता है पवन सिंह बाद में, जब पार्टी देखिए यहाँ वीना मानवी कुछ खुलासा ही नहीं करेंगे क्योंकि इनको पास पवन सिंह से मतलब है।
क्योंकि मुझे पवन सिंह से मतलब है, मुझे पार्टी वार्टी की भाषा समझ में ही नहीं आती है।
फिर इनसे इसको अंधभक्त सपोर्टर बोला जाएगा।
अंधभक्त होना चाहिए, अगर अपनों के लिए हम अंधभक्त हैं तो
नहीं गलत है तो उनका विरोध कीजिए।
महिला विकास मंच जिस भी जनप्रतिनिधि को सपोर्ट कर रहे हैं या कर रही है, सिर्फ व्यक्ति विशेष को देख करके, क्योंकि उस क्षेत्र में उस व्यक्ति ने कैसा काम करेगा। या अभी उपेंद्र कुशवाहा की आप बात किए हैं, काला कार्ड जाके देख लीजिए आपको, हाँ वहां पे जाके आप देख लीजिए, आपको सिचुएशन पता चल जाएगी, दयनीय स्थिति है वहां का।
काराकाट
अब जनता उसे वोट करे तो करे क्यों, आप मुझे बताइए। आप उपेंद्र कुशवाहा जब काम नहीं करेगा तो बदनाम हो रहे हैं मोदी जी। आखिर मोदी जी के नाम पे जनता आपको कितने बार वोट करेगी, जाहिर सी बात है। तो पवन सिंह अगर युवा बन के आए हैं क्षेत्र में तो क्यों ना हम एक बार पवन सिंह को मौका दें।
तो फिर तो अगर जीत जाएंगे तो जो चौदह साल पवन सिंह बीजेपी का झंडा ढोए हैं, चुनाव प्रसार प्रचार किए हैं, तो फिर तो बीजेपी में जाएंगे, तो उसी के सिंबल पे मैम, उसी के सिंबल पे हो जाएंगे।
हम्म, बिल्कुल। सुनिए सुनिए सुनिए, नहीं नहीं सुनिए, ये उनका जब वो जीतेंगे उनको अगर लगेगा कि मेरी आजादी, मैं जो अपनी बातों को रखूंगा सदन में, हमें इस पार्टी के द्वारा स्वतंत्रता दी जाएगी या इस पार्टी के द्वारा दी जाएगी ताकि मैं बिहार की बात कर सकूं, मैं क्षेत्र की बात कर सकूं, तो वो काम करेंगे। अगर उनको लगेगा कि हमें एनडीए में जाना चाहिए, हमें बीजेपी ज्वाइन करना चाहिए, वो हमको आजादी देगी अपनी बातों का रखने के लिए, क्षेत्र की विकास की बात करने के लिए, तो ऑलरेडी वो बीजेपी में जाएंगे। लेकिन हम लोगों का मुद्दा बस एक ही है कि बिहार की बात हो, शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य की बात हो, महिला विकास मंच, चाहे कोई भी पार्टी हो।
सब लोग बोलता है, लेकिन जब किसी पार्टी में ज्वाइन हो जाता है तो उसके इशारे पे ना चलना पड़ता है।
साहब आपने मौका सबों को दिया है ना, तो एक मौका इस बार बिहार की जो राजनीति है ना, लोकसभा चुनाव काफी दिलचस्प है। इसलिए दिलचस्प है कि काफी युवा हमारे लोग जो है सो आगे आए हैं। तो हमने जब सबको मौका दिया तो युवा को मौका क्यों ना दे कि युवा हमारी बात करेगा सदन में। हम इस पहले ही से क्यों हाथों साथ हो जाए कि हमारा बात नहीं करेगा। एक बार भरोसा तो कीजिए, आप भरोसा कीजिए, पवन सिंह आएंगे, जनहित की बात होगी, उनको लगेगा हमें यहाँ जाना चाहिए तो जाएंगे।
अच्छा, पवन सिंह काराकाट में एक भाषण देते हैं, लगभग वो भाषण 20 मिनट का होता है, उसमें मात्र एक से दो मिनट विकास के बारे में बात करते हैं। यानी पवन सिंह को राजनीति के बारे में अभी तक कुछ पता ही नहीं है।
मैं बता देती हूँ, वो इसलिए नहीं बात कर रहे हैं क्योंकि कल ही मेरे सामने, और उसमें कुछ पॉइंट्स हमने भी दिए, वहां के लोकल जनप्रतिनिधि भी बैठे हैं, बिना मैनिफेस्टो तैयार किए कोई भी जनप्रतिनिधि अपनी बातों को नहीं रखेगा। अभी हमारा मैनिफेस्टो उनका तैयार होने गया है, जिसमें दो पॉइंट मैंने भी ऐड किया है मैनिफेस्टो में, ठीक है। पवन के वचन, पवन के वचन जब आएंगे तो पवन उसी वचन को पढ़ेंगे और फिर बताएंगे कि उनको क्या करना है क्या नहीं करना है। देखिए,
यानी कि सारा काम स्क्रिप्टेड होगा, पार्टी और प्लानिंग
स्क्रिप्टेड क्यों होगा? मैनिफेस्टो, मैनिफेस्टो का स्क्रिप्टेड क्यों होता है? और कौन, अच्छा एक बात बताइए, प्लानिंग और बिना स्क्रिप्ट जरूरत के पॉइंट्स को उसमें लिखे कौन पार्टी काम करती है, ये बताइए। अगर आज आरजेडी हो या बीजेपी हो या कांग्रेस हो, सबका अपना मैनिफेस्टो होता है ना। बिना मैनिफेस्टो के कैसे? अभी नौ तारीख को उनका वो है, क्या कहते हैं, नॉमिनेशन है, तो नॉमिनेशन के पहले वो मैनिफेस्टो पेश करेंगे।
नॉमिनेशन।
अभी तो भाई अभी उथल पुथल थोड़ा हो रहा है, थोड़ा देखिए ना, दो तीन दिन धैर्य धरिए ना आप लोग, आप लोग भी एकदम बेचैने हो जाते हैं। अभी एक वो भाई चले गए उठ के, दूसरे भाई के लिए चार्टर फ्लाइट आने वाला है सुने हैं, तो थोड़ा उथल पुथल अभी होने दीजिए। इसलिए वो बच बच के बयान दे रहे हैं, मैनिफेस्टो पेश कर देंगे।
साफ साफ लोगों का ये जानना है कि पवन सिंह यू टर्न लेंगे,
नहीं, साफ साफ ये जानना नहीं, यू टर्न वो नहीं लेंगे, ये तय है।
पूरा क्लियर है, कंफर्म है।
लेकिन मैनिफेस्टो अभी रिलीज इसलिए नहीं किया जा रहा है कि मैनिफेस्टो भी चीटिंग होती है, मैनिफेस्टो भी चुराया जाता है। आज हम अपने सारे पॉइंट्स को रख देंगे मीडिया में तो पता चला उससे दो गो पॉइंट और जोड़ के इन्हें उन्हें करके दूसरा पार्टी रखना चालू कर देगा। हम करेंगे ना, नौ तारीख के बाद बताएंगे आपको कि क्या क्या मैनिफेस्टो पे काम करेंगे पवन सिंह। आ जाएगा लिस्ट, पूरे जनता के सामने होगा। अभी क्यों बताएं क्या करेंगे नहीं करेंगे।
चलिए, बाकी अभी हमारे साथ महिला विकास मंच की अध्यक्षा वीना मानवी थी। तमाम मुद्दों पे हमने पावर स्टार पवन सिंह से जुड़े और तथ्यों पे चर्चा किया। बाकी पवन सिंह के बारे में क्या कुछ कहना है और महिला विकास मंच वीना मानवी के बारे में क्या कुछ कहना है, कमेंट सेक्शन में अपना राय प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी तमाम दर्शकों को बहुत बहुत शुक्रिया, आभार। जय हिंद, जय बिहार।